जन्रद में किसान कमबाइन से गेहूं की कटाई करते हुए समय भूसा बनाने वाली मशीन ना लगाएं जिसके समध में एडियम फाइनेस राजेश कुमार सिंग ने बताया कि हर वर्ष गेहूं कटाई के समय खेतों में आग लग जाती है जिससे की पूरी गेहूं की फसल शत इगरस्त हो जाते हैं इसलिए किसान भाइयों से अपील है कि गेहूं कटाई के समय भूसा बनाने वाली मशीन को ना लगाएं केवल गेहूं की कटाई करें जिससे आग ना लगे इस समध में गोरखपुनी से बात करते वे एडियम फाइनेस राजेश कुमार सिंग ने कहा मेरा अनरोध है आप लोगों से जो लोग कमबाइन का प्रियोग कर रहे होंगे वो अभी केवल और केवल गेहूं के दाने ही काटें उससे उसमें इस्ट्रा न लगाएं जो भूसा बनाता है सुचना ये दी गई है दी गई है लोगों ने बताया भी है कि उसकी वज़े से चिंगारी निकलती है और वो चिंगारी फिर पूरा आपकी केवल गेहूं की फसल बरबाद नहीं करती आसपास की गेहूं की फसलों को भी बरबाद करती है तो अनरोध है कि अगले 15 दिनों तक आप जब तक आपके आसपास की फसल कट न जाए तब तक आप वो जो भूसा बनाने वाला आपका इस्ट्रा लगता है उसको ना लगाएं, बहुत बहुत धन्यवाद